जानते हो कपडों का सबसे महेंगा ब्रांड कौन सा है? इंडियन आर्मी की वर्दी देश के गद्दारों को उपर वाला भले ही माफ कर दे लेकिन एक फोजी किसी भी कीमत पे यहां तक कि अपनी जान की कीमत पे भी उसको कभी माफ नहीं कर सकता करोडों कमाने वाले भी यह वर्दी नहीं कमा सकते दुनिया के जो बड़े-बड़े करोड़ पती अरब पती बनके बैठे है न जो जिनको आप टीवी पर सिनेमा में हीरो बने वे देखते हो वो भी नहीं है उस वर्दी को कमाने के लाइक उसके लाइक बनना है अगर उस वर्दी को कमाना है न तो खुद की जिन्दगी, खुद की मा की खुशी और अपने बच्पन के सबी दोस्तों के साथ को कुर्बानी पे लगाना पड़ेगा और इस कुर्बानी की हिम्मत जिसमें होती है वही फोजी बनने के लाइक होता है अगर इस वर्दी को कमाना है न तो खुद को हर मोमा ऐसे बाहर निकाल कर आग में तपाना है कितना बड़ा दिल होता है उस मा का जिसका बेटा या बेटी डिफेंस में होते है कुछ पंक्तिया बोलना चाहता हूँ मैं उन सब खुश नसीब और हिम्मत वाले युवाओं के लिए जो अपने आपको उस वर्दी में देखना जाते है कि यह आग जलती है तो जलने दे मा अब मुझे तू फोजी बनने दे जाना है उस जगए जाना है उस जगए जहां सुना है मन के मौजी बसते हैं अब फोजी बनते हैं। मेरी माँ पल्लू में छिपी तेरी हसी बहुत प्यारी है। जिनको लगता है कि बोईफरेंट डर्फरेंट के अलावे इस दुनिया में कुछ होता ही नहीं है। तो भाई कान कोल कर सुनो मेरी बात। बेवफाओं की इस दुनिया में हम कभी वफा ढूंडते थे। ये एक फोजी की तरफ से लाइन साब के लिए कि बेवफाओं की इस दुनिया में हम कभी वफा ढूंडते थे बड़े ना समझ थे जो रेगिस्तान में कमल ढूंडते थे। अरे बेवफा तुमारे लिए हम मरने का वादा करते थे थे ना अरे बेवफा तुमारे लिए हम मरने का वादा करते थे थे ना लेकिन सुन इस वर्दी के लिए तो बार बार पैदा होकर मरने का मन करता है और जो युवा ये बोलते हैं कि मेरी तो लाइप में यार बहुत स चूखते देखा है, जब-जब महंदी वाले हातों ने मंगल सुत्र उतारके रखा जिंदगी में समस्या किसके पास नहीं है, तर एक वो इंसान भी है जो फोजी की वरदी है हर समस्या का सामना करके अपना फर्ज नहीं बाता है लेकिन फिर भी रोता नहीं है, मस्कुढ़ाता है वो फोजी जो हर बार छुटी से वापस आते समय यही बोल के आता है कि जल्दी फिर लोट के आऊंगा लेकिन ये किसी को नहीं बता होता उसको खुद को की नहीं बता होता कि वो फिर जल्दी कब आने वाला है है ना हिम्मत, है ना हिम्मत मैं जीत फिक्स के मंच से उन सभी फोजी भाईयों को सलाम करता हूं और उन पोटेंशेल यूद को मोटिवेट करना चाहता हूं जो फोज में भरती होने का सपना अपने मन में ठानचुके हैं क्योंकि दुनिया में देश का नाम करने का इससे बहतर कोई दूसरा तरीका नहीं हो सकता मैं सेल्यूट मारता हूं फोजीओं को जो एक मात्र रियल हीरो है इस कंट्री के फोजी एक तरह की हिरो नहीं है वो एक मात्र रियल हिरो है सेल्यूट जैहिंद वंदे मात्रव सेल्यूट जैहिंद पूल्यू जैहिंद एका है सेट्ट फिक स्थ झाल झाल